कोरोना संक्रमण की संभावित तीसरी लहर को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग द्वारा नागरिक अस्पतालों में जरूरी स्वास्थ्य सेवाओं का विस्तार किया जा रहा है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा फतेहाबाद जिले में आर.टी.पी.सी.आर लैब भी शुरू कर दी गई है। मुख्य चिकित्सा अधिकारी ने बताया कि पहले कोरोना के नमूनों की जांच के लिए अंबाला या अग्रोहा भेजा जाता था, जिसकी रिपोर्ट आने में लगभग 36 घंटे लग जाते थे, परंतु अब नमूनों की जांच फतेहाबाद में ही हो पाएगी और रिपोर्ट भी जल्द मिल जाएगी।
ऐसे है कि तकरीबन हमारे पास डेली के हम आठ नौ सौ सैंपल्स अभी तक कर रहे थे, जिसको हमें या तो अम्बाला या सिरसा भेजना पड़ता था चेक करने के लिए। अब वो सैंपल्स जो हैं सारे के सारे हम यहाँ पे चेक कर पाएंगे आर.टी.पी.सी.आर लैब के अंदर। पहले जो रिज़ल्ट थे वो छत्तीस से अड़तालीस घंटे के बीच में मिलता था और अब ये रिज़ल्ट जो है वो चौबीस घंटे के अंदर अंदर हमारे को अवेलेबल हो जाएगा।
स्थानीय निवासियों ने लैब खोलने का स्वागत करते हुए कहा कि रिपोर्ट जल्दी मिलने से मरीजों को सुविधा होगी और चिकित्सक जल्दी इलाज शुरू कर सकेंगे।
फतेहाबाद में कोरोना टेस्टिंग की लैब खुलने से आम जनता को बहुत फ़ायदा होगा, जिसके लिए हम प्रदेश सरकार के आभारी हैं। क्योंकि पहले जब पिछली बार कोरोना की लहर आई थी तो लोगों को रिपोर्ट जो है काफ़ी दूर होती थी, इस करके लोगों को काफ़ी मुश्किलें आती थी और बीमारी अपना विकराल रूप धारण कर लेती थी। हम सरकार के आभारी हैं और लोकल लोगों को बहुत फ़ायदा होगा।
जो कोरोना टेस्टिंग की फतेहाबाद में लैब खुली है, इससे बहुत ज़्यादा फायदे होंगे, क्योंकि एक तो इससे जब हम टेस्ट कराते हैं तो जल्दी रिपोर्ट आ जाएगी और अगर किसी कोई पॉजिटिव है तो उसकी दवाई टाइम से ले सकेगा और बीमारी नहीं फैलेगी।
जिला फतेहाबाद में जो लैब खुली है, अब जो भी सैंपल लिए जा रहे हैं, जैसे ओमिक्रॉन जो नया वायरस है उसके जो सैंपल लिए जा रहे हैं वो फतेहाबाद में ही भेजे जा रहे हैं। इस, ये इससे अच्छा ये है कि एक दिन में इसकी रिपोर्ट मिल जाती है, सबसे बड़ी बात तो ये है। और कोई बंदा अगर पॉजिटिव पाया जाता है तो उसका तुरंत उसको जो है उसका इलाज किया जा सकता है। और ये जो लैब खोली गई है ये सरकार का बहुत अच्छा कदम है, इसके लिए हम सरकार का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं।